हाई हाई हो अधान हमारा टॉपर स्लस्क्राइं vlogging लंगविज इस टॉपिक में पहला न्यूस्के पेफल दे चुका हूं रोइटिक प्रोग्रामिंग लैग्विज़ हो न्यूंड अप्रण टो है तो आधे पार थी स्टाट Chapter से पहले आप कर दो कुछ्छ दे ज़रूर देख लेजी का तारकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो और आप आसानी से अपने नोट्स बना सके हैं कि चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्ट्टर कि रोबोट के टेचिंग मेफ़ड के दो मेफड एक था ओनलाइन मेफड एक तो ऑफलाइन मेफड ऑफलाइन ऑनलाइन फर्दर डिवाइड ज्याता है हमारे दो में एक मैनले टेचिंग मैनले टेचिंग में हमने तीन मेफड पढ़े है कंड्रोल हैं Pennsylvania पुछ बटन अद बट अब हम करने वाले हैं lead-through teaching इस lecture में हम mainly इसी topic में concentrate करेंगे यह किस प्रकार होता है इसका क्या method होता है lead-through teaching suitable होती है किसी continuous path task के लिए जैसे कि मेरा milling का operation होता है इसमें क्या है मेरी milling का tool होता है वो continuously मेरी work job के साथ चलता है और अपने साथ साथ material निकालता जाता है और milling करता जाता है तो हम माल लेते हैं हमारे पास कोई ऐसी job है जिसकी profile यह दिखी ही है हलकी सी edge shape की यह मेरा milling tool है और यह मेरा end gripper से पकड़ा हुआ है हमको क्या करना है कि यह path trace करना है और इस profile की cutting करनी है तो इस profile को एकदम cut करने के लिए हम क्या करते हैं इस profile को divide कर देते है large number of small pieces में जैसे यह हो गया जि मैंने दिखा रखा है कि हमने ऐसे ऐसे बहुत सारे pieces में divide कर दिया हमाल लेते हैं 1000 pieces में हमने divide कर दिया तो इन 1000 के corresponding हमारे कुछ theta होंगे theta 1 होगा theta 2 होगा ऐसे theta 3 होगा तो ऐसे हमारे theta n होगे 1000 times तक हमारे theta होगे तो इसके यह तो माल लेते इतने theta हमने कटे कर लिए हैं अब problem आएगी हमारी इन theta को हम store कैसे करें ठीक है information मिल गई इतने theta हमने कटे कर लिए कि इस profile के लिए इतने number of theta है और इसके हम cutting कर सकते हैं बट problem कहा है कि problem है कि जब हम इस information को store करेंगे क्योंकि manipulator की जो हमारी store होनी है information वो उसके collector के अंदर store होनी है तो जितना ज़्यादा data होगा उतना हमे data bank चाहिए उसको store करने के लिए तो हमारे पाक बहुत बड़ी problem खड़ी हो जाए कि data store करने के तो अब इस problem का solution क्या है या तो अब हम manually एक manually इस milling tool को पकड़ लें और इसके ओपर optical readers लगे हैं वह क्या करेंगे अलग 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 इसको करने के लिए हमारे पास एक option होता है वह होता है हमारा रोबोट simulator रोबोट simulator क्या होता है हमारा जो main simulator यानि के main robot है एक दम उसी के तरह होता है same kinetics similar joint होएंगे similar link होएंगे सब कुछ उसी के तरह होगा बस होगा कि अंतर scale थोड़ी कम होगी scale यानि के अगर main motor का size एक है तो यह one उसी same size का हो सकता है यह one is to two का हो सकता है यह one is to point five का हो सकता है तो हमारे इसका size में variation होगे बाकि एक्तम सेम उसकी copy होगा वह वाला robot यह अपना simulator robot और एक और अंतर होता है कि जो हमारा main robot है उस main robot में हमारे links होते हैं sorry motors होता है उसको चलाने के लिए links में motors होते हैं बट हमारा robot simulator है इसमें कोई link नहीं होगा कोई chain drive नहीं होगा कोई gear system नहीं होगा इसमें सिर्फ हर joint पे optical optical encoder होगा हर एक joint पे जितने उसके joint होगे जितने link होगे उसके हर joint पे हमारा optical encoder होगा तो अब main motor में जो main robot है हमारा main simulator है उसमें value को store करता जाएगा तो इससे क्या है हम लोग को पूरा का पूरा profile में जाएगी और हमारा data है वह कम theta में calculate हो जाएगा और हमें पता है जितना कम theta होगा value theta की जितनी कम होगा जितने ज्यादा हमारे पाट कटेंगे उतनी ज्यादा उसकी प्रिसीजन आएगा पाट कटेंगे मतलब कि जैसे मैंने प्रोफाइल बनाए थी इसमें छोटा छोटा जितना कम होगा इस प्रोफाइल का उतना अच्छी हमारे पर प्रिसीजन होगी उतनी अच्छी क्लियरिटी होगी जॉप में तो यही प्रोसीजर होता है हमारा लेट थ्रू टेचिंग में यानि कि हम एक रोबोटिक सिमिलेटर की साहता से मैनवली या विदाउट मैनवली किसी पाट को ट्रेस कर लेते हैं और वो पाट का डाटा थ्रू ऑप्टिकल एंकोडर स्टोर हो जाता है रोबोट के ब्रेन के अंदर कि इसको हम बोलते हैं लेट थ्रू टेचिंग इसमें जो हमारा में मेल रोबोट होता है मेल रोबोट को बोला जाता है में स्लेव बूट सब्सक्राइब V-E-E-Slave Robot एंड हमारा जो यह Robot Simulator है इसको बोलते हम Master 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 Robot तो इस Master Robot की हेल्प से हम इस Slave Robot में प्रोग्रामिंग करते हैं और प्रोग्रामिंग करते हैं हम इसको अपने Slave Robot को Master Robot की हेल्प से अब हम रोबोर को किस तरह से manual instruction या फिर programming कि थूर instruction देते हैं वो हमें पता चल चुका है हमारे पास दो method थे online method और offline method online method में हमारी manual teaching थी और lead-through teaching manual teaching के तीनों पॉइंट्स हमने control, push button and teach pendant को कैसे point to point इसमाल करके हम job की programming करते हैं वो हमें पता चल चुका है अब हमारा जो है continuous lead-through teaching ये मैंने आपको भी बताया कुछ दे पहले ही इसमें हम लोग किस तरह से path को continuously trace करके programming करते हैं अब चलते हैं next slide की और lead-through programming अभी मैंने आपको पिछली slide में उसकी theory समझा है किस तरह से lead-through programming में programming की जाती है इस slide में उसके बारे में कुछ theory लिखे गई है और ये इस theory को पढ़ लेते हैं और जान लेते हैं क्या-क्या लिखा है इसमें the robot arm using this teaching method are typically one with wrist motion plus three degree of freedom and having revolute joint यानि कि जो robot arm हम teach करते हैं इस method के तरह उनके पास एक तो wrist motion होनी चाहिए wrist आपको पता है वो portion होता है जो grip जहां पे जिसके नीचे gripper लगता है यह चीज मैंने आपको अपने online lecture में बता दी गई है कि रोबोट के main parts के अंदर प्लस उसमें three degree of freedom होनी चाहिए and उसके अंदर revolute joint होने चाहिए यह condition है condition बोल दो या फिर यह requirement है हमारी lead through teaching की क्योंकि होता क्या है जैसे कि degree of freedom के बारे में बता है अगर हमें कोई यह चीज रोटेट करनी है या आगे पीछे ले जानी है या दूसरी x direction या y z direction या x direction के बाद y direction के बाद y direction के बाद z direction के बाद तो हमारा पस तीन degree of freedom तो होनी चाहिए ही चाहिए and revolute joint ताकि हमारे अलग-अलग position में रोबोट की आम पहुचा के जैसे यह दिखा रखा है हमारा यह एक revolute joint हमारा यह हो गया एक revolute joint यह हो गया हमारा यह हमारा and यह हमारा prismatic हो गया तो यह इसमें दिखा रखा है जो हमारा यह जो मैंने बताई थी आपको कि हम मैनुवली लेके जाता है मैनुवली हमारे जो रोबोट के आम होती उस पर optical encoders लगए जाता है यह फिर किसी तरह का कोई दूसरा sensor होगा जो हमारा data लेता रहता है टाम-टु-टाइम frequent intervals पर जो है जोएंट पोजिशन सेंसर पोटेंशोमीटर रोड इंकोड़ डिस्क प्रोवाइड पोजिशन इन्फरमेशन आज रोबोट इस मोविंग थूए जैसे मैने अभी अब को बताया था हमारा जो रोबोट सिम्यूलेटर होता है उसमें हमारे जो जोएंट जोएंट पोजिशन सेंपल प्रोडिकली अंचे जैसे अमारा टाइम बढ़ता है वैसे यह जो हमारी इनफोरमेशन उसके अंदर है उसमें स्टोर करती जाता हैं कुछ निकालने वाली होती है हम निकाल देते हैं कुछ नई प्रोग्रामिंग हमें डालनी है हम वह डाल देते हैं और and played back the end effector appear to follow the continuous path. जब हम उस programming को डालता हैं, तो जो end effector है हमारा, जहां पर हमारा tool या फिर कोई होर working application के लिए object लगा है, तो वो हमें एक continuous path करता हुआ दीखता है. This method has an advantage of simplicity but required reprogramming for each new task. Example, painting a different component. इसकी हमारे पास advantage बहुत साई अची अची हैं. लेकिन जैसे इसमें पता रहा गया है कि अगर हमें कोई नई job करनी है, तो हमें दुबारा programming करनी पड़ीगी जैसे कि यह दिया हुआ है, अगर हमें किसी और बाइक को पेंट करना है तो उसके लिए अलग programming होगी, कार को पेंट करना है तो उसके लिए अलग programming होगी, तो मतलब हमारी job के according हम उसमें programming करेंगे. यह कुछ एक्जेंपल देवे हैं जहां जहां यह यूज होती है हमारी लीड थू प्रोग्रामिंग जैसे कि यह इस्प्रेय उप्रेशन जहां होता है, और वही चीज़ यहां पर लिखी गई है यह थेवरी में, आप अपने तरीके से अपने नोट्स बनाएए इनके और सेव करिए हैं, यह देखिए एक एक एक्जेंपल दिया हुआ है, यह आदमी रोबोट को किस तरह अपना मैनवली हाथ पगड़के, क्योंकि यह हमारी सिंपल जॉब पेस में ऐसी कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, तो मैनवली सेंसर के थुरू यह डाटा सेव होता जाएगा हमारे स्लेव मास्टर रोबोट में, और इसका डाटा हम ट्रांसफर कर सकते हैं अपने मेन रोबोट में, जैसे यह ATR105 लिखावा है, यह इस बात को अराम से ट्रेस कराएगा और इसकी मेमली में स्टोर करा देगा, कुछ advantages, disadvantages हैं हमारी online programming की, दिखान रखी हैं यहां पर हम दोनों programming के बात कर ले हैं, teach pendant and lead through जो online programming के अंदर आती है, तो इनके advantage है easy to use, बहुत असान है आपने जैसे देखा, असानी से कर सकते हैं इसको, little to no skill required, हमें ज़्यादा skill की ज़रूरत भी नहीं है, करने के जह नहीं कि एक मैंमेली किसे को सिखाना आ ता कि वो जैसे हमारी जोप करनी है वसी सաղज़ों पराइम डाल सके क्योंकि first time गने होनी हो वह ब्रॉग्रामीं ऑनयोगा मैनमली होनी या फिर फिर फ्रॉग्राम में और यह process हमारी काफी तेजी से हो जाती है, इसमें इतना time भी नहीं लगता है, फिर कुछ disadvantages है इसकी, require production line shutdown, क्योंकि हमें पता है यह online programming है, यह जो हमारी on robot programming हो रही है, यह जैसे कोई काम हमारा चल रहा है, तो हमें कोई task change करनी है, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, पूरी क पूरी production line हमें shut करनी पड़ेगी, यानि कि बंद करनी ही पड़ेगी, तो यह बहुत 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 disadvantage है हमारी online programming की, technician programming inside work envelope, work envelope वाला चप्टर मैंने आपको बताया था, work envelope क्या होता है, work envelope हमारे उस robot की volume होती है, जिस volume के अंदर वो कारिय करता है, काम करता है, तो यह बहुत करना पड़ता है, जो यह बहुत risky operation है, कुछ miss fault होगे है, या कुछ unhappening होगे तो maybe उस case voltage भी हो सकती हो, उसके चोट भी लग सकती है, तो यह बहुत बढ़ी disadvantages है, कुछ और यह advantages दी हुई है, यह आप पर लीजएगा और अपने हिसाब से notes बना लीजएगा, यह देखिए जैसे इस photo में दिखाया गया है, कि किस तरह से यह हमारा programming कर गाया है, point to point वाली, एक यह दिखाई गई है, यह advantages देखिए, programming, illustrative, collision and inaccuracies are detected immediately, कुछ गलती है, तो वो तुन पढ़ सकते हैं, प्रोग्राम without further programming experience, आदमी को ज़्यादा skill की ज़रत नहीं है, किसके पास अगर पुराना experience नहीं है, तो वो अराम से कर सकता है, प्रोग्रामें के illustrative, यानि के programming सिखाई जाती है, disservantage होगे, creating complex, program are difficult, complex कुछ हमें, अगर programming करनी है, जिसके complex shape आगए हमको, जैसे हम 3D printing में कर पाते हैं, जिसकी lectures में आपको upload कर दी हैं, जो आप पढ़ सकते हो, उस तरह का कोई shape बनाना है, तो robot के help से, तो उसकी programming करना थोड़ी complicated होगी, integrating sensors are difficult, दुनिया बर के sensors लगे हैं, जो information गेन कर रहे हैं हमारे, तो उनको अलग-अलग करना, उनके बारे में knowledge जानकारी रखना, वो बहुत जादा ज़रूरी है, अगर किसी को उन चीजों की knowledge में हो, तो वो fault कर सकता है, हमारे robot system में, robot workspace is occupied during programming, मतलब जब हम में programming करनी हैं, तो वो area हम occupy कर लेता हैं, जैसे मैंने भी पिछली slide में दिखाया था, कुछ example की shutdown करना पड़ता है, पुरी production line का, तो ये कुछ advantage जैसे हमारी online programming का,